Good morning student. I am Jyoti Arya from Navjyoti Global School Pahadpani. How are you all? आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर टेंथ का chapter the grasshopper and the ant. ठीक है, जो grasshopper होता है वो होता है टिड्डा। ठीक है, उसको टिड्डा बोला जाता है हिंदी में, वैसे grasshopper बोला जाता है। तो चलिए पढ़ते हैं इस स्टोरी को। Once there lived a lazy grasshopper. एक बार एक बहुत ही लेजी मतलब आलसी grasshopper रहता था। He didn't like to work, उसे काम करना बिल्कुल पसंद नहीं था। All day all day long he sung song and play in the warm sunshine. पूरे दिन भर ये खेलता रहता था सूरज की रोशनी में और गाना गाता रहता था। He he look at me, I am as happy as can be. तो क्या करता है, हंसता है, कहता है मुझे देखो मैं जो है कितना ज़्यादा खुश हूँ, जितना ज़्यादा खुश रहने की कोशिश कर सकता हूँ उतना ज़्यादा खुश रहता हूँ। The grasshopper laughed, हंसने लगता है grasshopper at the hard working ants as they worked day and night. किसको देखकर, जो बहुत ही हार्ड वर्किंग होती है, मेहनती होती है आंट्स, उन्हें देखकर वो जो है हंसने लगता है कि जो दिन रात मेहनत करती रहती है उन्हें देखकर कहता है देखो मैं जितना चाहूँ उतना ज़्यादा खुश रहने की कोशिश करता हूँ, और उनको देखकर हंसता है कि वो दिन रात काम करती रहती हैं। We are sorting grain for long winter ahead. हम जो है sorry we are storing grains for the long winter ahead. अब जाड़ा आने वाला है तो हम जाड़े के लिए क्या कर रहे हैं, कुछ अनाज इकट्ठा कर रहे हैं। दे रिप्लाइड, सारी आंट्स रिप्लाई करती हैं, रिप्लाई करती हैं उसे। The lazy grasshopper only laughed louder. जो लेजी grasshopper होता है वो जो है केवल उन्हें देखकर हंसता रहता है। समर एंडेड, गर्मी जो है ख़त्म हो गई। And the cold winter arrived, और जो है ठंडा आ गया। The wind blew strong and it started snowing. बहुत ज़्यादा क्या होने लगी, हवा तेज़ चलने लगी और बर्फ़ गिरने लगी। The grasshopper now began to worry. अब जो grasshopper है उसे चिंता होने लगी। There is no food to eat, उसके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था। नो ग्रास, कुछ घास नहीं थी। नो फ्लावर्स और लीव्स, ना फ्लावर्स थे वहाँ पर ना लीव्स थी। I can't see even the tiniest fly और वॉर्म। वो देख नहीं पा रहा था, एक छोटी सी फ्लाई थी बस। ठीक है। What will I do, अब मैं क्या करूँ। I will surely starve, अब मुझे जो है भूखा मरना पड़ेगा। कह रहा है स्टार्व मीन्स होता है भूखा मरना। He cried let me meet my kind neighbour the ant. मुझे मिलना चाहिए अपनी दयालु पड़ोसी आंट चींटियों से। The grasshopper remembered how the hard working ants had stored away grain for winter. उसे याद आता है कि कैसे जो है आंट्स ने कितनी मेहनत करके विंटर के लिए, जाड़े के लिए ग्रेन यानी कि अनाज इकट्ठा किया है।
He knocked at her door उनके दरवाजे खटखटाता है। Dear aunt I am hungry and cold क्या कहता है? डियर आंट मैं बहुत भूखा हूँ और मुझे बहुत ठंड लग रही है। I have nothing to eat मेरे पास कुछ भी खाने के लिए नहीं है। Please can you give me some food क्या तुम मुझे थोड़ा सा खाना दे सकती हो? The aunt shook in anger aunt गुस्से में आती है। लेजी वन कहती है, आलसी what were you doing in all summer तुमने पूरे समर पूरी गर्मी क्या किया? You were only singing and dancing तुम केवल गाते रहे और डांस करते रहे। You should have thought of the cold winter months ahead तुम्हें सोचना चाहिए था कि जाड़ा जाड़े का मौसम आने वाला है। गो अवे जाओ यहाँ से। The slammed her door shut वो उसके मुँह पे दरवाज़ा बंद कर देती हैं। The lazy grasshopper was left as hungry as before अब जो भी, जो आलसी grasshopper था, वो जो है, भूखा ही रह गया, है ना? तो इसीलिए हमें क्या करनी चाहिए? मेहनत करनी चाहिए, ठीक है? हमेशा जो है हँसते खेलते रहना ठीक नहीं है। हँसते खेलते रहना सही है, लेकिन हर समय मजाक मस्ती करना अच्छी बात नहीं है। जहाँ जब आपको मेहनत करनी होती है, आपको मेहनत भी करनी चाहिए और जब आपका खेल का समय होता है, आपको खेलना भी चाहिए, है ना? जैसे कि इस आलसी grasshopper के साथ हुआ, ऐसा आप लोगों के साथ ना हो, इसीलिए आप लोग क्या करेंगे? मेहनत करेंगे पढ़ाई में। जैसे grasshopper की ज़िंदगी होती है, जैसे हर इंसान की ज़िंदगी में जाड़े के बाद गर्मी आती है, गर्मी के बाद जाड़ा आता है ना, वैसे ही जब एक छोटा बच्चा बड़ा होता है तो उसके ऊपर भी जिम्मेदारियाँ आती हैं। तो इसीलिए बच्चे को पहले क्या करना है, अपनी तैयारी करनी है, पढ़ना है, अच्छे से मन लगा के पढ़ना है ताकि वो आगे जाकर एक सक्सेसफुल पर्सन बन सके। चलिए न्यू वर्ड्स देख लेते हैं हम। हार्ड वर्किंग मेहनती, अराइव मीन्स पहुंचना, स्टार्व मीन्स भूखा मरना, स्लैम्ड मीन्स मुंह पे दरवाज़ा मारना। ठीक है, अब चलिए हम इसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how did the grasshopper spend his day? Grasshopper ने अपने दिन कैसे बिताए? The grasshopper spend his day by only singing और प्लेइंग। Grasshopper ने अपने दिन खेल कर और सिर्फ गाना गाकर बिताए। Did the grasshopper find food in winter? क्या grasshopper को विंटर में खाना मिला? नहीं मिला, है ना, no. What did the ant tell the grasshopper when she asked for? Ant ने grasshopper से कहा, क्या कहा जब उसने आंट से फूड मांगा? The ant shook in anger and scold the grasshopper. Ant ने उसे जो है बहुत डांटा फॉर बीइंग लेजी, उसके आलसी होने की वजह से कि उसने सारा समय जो है समर में क्या किया, केवल डांस किया, काम कुछ नहीं किया, है ना। If you are asked to store things for winter what would you store? अगर आपको स्टोर विंटर के लिए स्टोर करना होता है खाना तो आप क्या स्टोर करते हैं? If I were asked to store things for in winter I would store apples, starch foods and peas. ठीक है, Which season do you like best? आपको कौन सा सीज़न अच्छा लगता है? तो यहाँ पे लिखा हुआ है रेनी। इसके अलावा भी आपको और सीज़न भी अच्छे लग सकते हैं, तो आप उसे लिखिए। Circle that means the same. अब आपको सर्कल करना है वर्ड्स पर, ठीक है। तो आप इन वर्ड्स पर पढ़कर सर्कल सर्कल कर सकते हैं, जैसे स्पीक, टॉक, साउट। तो स्पीक और टॉक पर आप सर्कल कीजिए, सेम वर्ड मीनिंग देते हैं। कंप्लीट, फिनिश, कंप्लीट और फिनिश पर, स्मॉल थिंग लिटिल, स्मॉल और लिटिल पर, शिक और इल, शिक और इल पर कर सकते हैं। बिग और लार्ज, बिग और लार्ज दोनों सेम मीनिंग देते हैं, ठीक है। विंटर, समर, देखिए विंटर में क्या होता है, सॉक्स, कॉफ़ी, स्वेटर, स्कार्फ, ये सब चीज़ें पहननी होती है। और समर में क्या होता है, मिल्क शेक, हम ठंडी चीज़ें खाते हैं, आइसक्रीम, और कपड़े भी हल्के पहनते हैं ना। चलिए, आई होप ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.